बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम सर्दियों की एक ख़ास सौगात की रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जी हाँ व्यूवर्स, आप जानते होंगे कि सर्दियों में अक्सर बहुत से घरों में बनाई जाती है गचक, जिसको आप chikki भी बोल सकते हैं, गचक भी बोल सकते हैं या इसको नट्स वाला पापड़ भी कह सकते हैं। बहुत ही लजीज, बहुत ही जल्दी बन जाने वाला और हर एक का ही फेवरेट। ये हमने नट्स वाला chikki कैसे रेडी किया चलिए देखते हैं। इसके लिए हमने गुड़ ले लिया है। जितना मिकदार में हमने गुड़ लिया है ना, उतनी ही मिकदार में हमने नट्स ले लेने हैं। नट्स में काजू, बादाम, पिस्ता है और कुछ चारों मगज़ हैं, यानी कि लज्जत और सेहत दोनों ही हम एक साथ इंजॉय करने वाले हैं। बच्चे तो इसको बेहद शौक़ से खाते हैं, बड़े भी इसको खाते हुए बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाते। तो इसको हमने कैसे तैयार करना है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला स्टेप हमें यह करना है कि हमें बेलन और चकना के ऊपर लगा देना है थोड़ा सा देसी घी। अच्छे तरीके से लगा देंगे क्योंकि हम जब ये तैयार कर लेंगे ना मटेरियल तो इसके ऊपर फैला देंगे और ये बहुत जल्दी से ही ठंडा हो जाता है, इसलिए ये स्टेप बाद में करेंगे तो वो ठंडा हो जाएगा मटेरियल और बाद में हमें संभालना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए ये स्टेप आप सबसे पहले करके रख लीजिएगा। दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है, एक टेबल स्पून शामिल कर देना है देसी घी का। देसी घी में बनाएंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और उसके अंदर जैसे ही घी मेल्ट होगा शामिल कर देंगे नट्स। नट्स में पिस्ता, बादाम, काजू हैं, आपके घर में जो भी अवेलेबल हैं नट्स आप ले सकते हैं। और साथ ही चारों मगज़ मैंने शामिल कर दिए हैं, ये भी मेरे पास मौजूद थे इसलिए मैंने ऐड कर दिए हैं। अगर आपके पास हैं तो शामिल कर दें, वरना इसको स्किप कर दें। तो बस इसको हल्का सा ब्राउन हो जाने तक और एक अच्छी सी महक आ जाने तक भून लेते हैं। ये फ़ौरन से ही ब्राउन हो जाएगा, इसलिए आपने चम्मच साथ साथ हिलाते जाना है। तो यहाँ पे बस बहुत ही अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो गई है। सारे नट्स निकाल लेते हैं एक प्लेट में, उसी पैन को दोबारा से साफ़ कर लेते हैं और इसके अंदर शामिल कर देंगे देसी घी दोबारा से एक टेबलस्पून के करीब। देसी घी शामिल करने के बाद हमने गुड़ जो लिया था ना उसको थोड़ा सा पीस लिया है। एक कप गुड़ इसके अंदर शामिल कर देते हैं और एक टेबलस्पून शामिल कर देंगे पानी का और इन दोनों ही चीज़ों को मिक्स करते हुए मेल्ट कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल और आसान सी लेकिन बहुत ही लजीज और मज़े की ये रेसिपी है, आपको ये बेहद पसंद आने वाली है। और व्यूअर्स, अगर इन्हीं ट्रिक्स एंड टिप्स के साथ बनाएंगे तो ये रेसिपी आपकी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, आपकी मेहनत ज़ाया नहीं होगी और बहुत ही मज़े की chikki तैयार होगी। तो यहाँ पे पानी और गुड़ दोनों ही मेल्ट हो चुके हैं। अब हमें इसको पका लेना है। इतना पकाना है कि ये थोड़ी सी हार्ड होती जाए और जब हम इसको पानी में शामिल करें तो बिल्कुल कड़क सी हो जाए, यानी कि टूटना शुरू हो जाए, उस वक्त तक हम इसको पकाएंगे। तकरीबन चार से पाँच मिनट तक हम इसको ज़रूर पकाएंगे मेल्ट हो जाने के बाद। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम इसको पका रहे हैं इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो रहा है। यहाँ पे चम्मच आपने मुसलसल ही हिलाते जाना है, चम्मच को बिल्कुल भी रोकना नहीं है क्योंकि इस स्टेज पे आके ये जलना भी शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे बस हमने तकरीबन चार मिनट के लिए इसको पकाया है। मेल्ट हो जाने के बाद पानी में इसको डाल के देख लेंगे। अभी ये थोड़ी सॉफ्ट फॉर्म में है, ये देखिए।
इसको थोड़ा सा और पकाना होगा तकरीबन एक से दो मिनट के लिए। ये देखें, इस तरह की हमें नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल कड़क सी गचक चाहिए, जैसे गचक होती है ना वैसी कड़क। तो बस व्यूअर्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट है, इसका मतलब ये तैयार नहीं हुई है। एक से दो डेढ़ मिनट या दो मिनट लगेंगे इसको तैयार होने में। मुसलसल चम्मच चलाते जाएंगे और दोबारा से इसको पानी में शामिल करके देख लेते हैं और आपको भी दिखा देते हैं कि किस स्टेज पे आके आपको इसको उतार लेना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक हार्ड हो चुकी है। ये देखें, तोड़ने से ही टूट गई है और बिल्कुल हार्ड हो चुकी है, कड़क हो चुकी है। तो बस इस तरह की ही हमें ये गचक चाहिए। अब हमने क्या करना है, जो अपने नट्स भून के रखे थे ना, इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे नट्स के ऊपर इसकी कोटिंग अच्छे तरीके से आ सके। तो बस रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे व्यूअर्स, हमने जो chikki तैयार कर ली थी, नट्स के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और जो चकना बेलना हमने तैयार करके रखा था ना, इसके ऊपर इसको स्प्रेड कर देंगे। अब ये हल्का सा ठंडा भी हो चुका है, अगर आप चाहें तो हाथों की मदद से भी इसकी शेप सेट कर सकते हैं, छुरी ले सकते हैं और इसको थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए इसके ऊपर रोलर की मदद से इसको रोल भी कर सकते हैं ताकि ये बिल्कुल इक्वल सी हो जाए। तो यहाँ पे हमने इस सारे मटेरियल को इक्वल कर लिया है और इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे हम स्क्वायर शेप में इसकी कटिंग कर रहे हैं, ये देखिए। और अभी ये थोड़ी सी गर्म है, बिल्कुल ठंडी नहीं हुई है। हमें इसको बिल्कुल ठंडा हो जाने का इंतज़ार करना है, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा इसको नीचे से उठा लेते हैं ताकि ये ठंडा होने पे बिल्कुल चिपक ना जाए और हमें हटाने में ज़्यादा मुश्किल या दुश्वारी का सामना करना ना पड़े। छुरी की मदद से हमने सारा मटेरियल एक दफ़ा नीचे से हटा लिया है। इसकी शेप आप दोबारा से हाथ की मदद से भी सेट कर सकते हैं। ये देखिए, क्योंकि अभी थोड़ी सी गर्म है, ठंडी बिल्कुल नहीं हुई है। जैसे ये ठंडी होगी बिल्कुल कड़क हो जाएगी और ये बिल्कुल भी मूव नहीं करेगी। इन सारे पीसेस को हमने सेपरेट कर लिया है, अलग करके रख लिया है। तीस मिनट के लिए इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे और ये देखिए तीस मिनट गुजर चुके हैं और ये बिल्कुल कड़क सी गचक हमारी तैयार हो चुकी है। नट्स से भरी हुई बहुत ही हेल्दी किस्म की ये गचक है। आपको मैं इसकी आवाज़ भी सुनवाऊंगी आगे चल के कि ये कितनी कड़क बनी है और बहुत ही मज़े की और लजीज बनी है। बनाने में बेहद आसान है, खाने की बात की जाए तो बहुत ही लजीज और बहुत ही हेल्दी किस्म की ये गचक हमने तैयार कर ली है। तो व्यूअर्स, इस रेसिपी को आपने इसी तरीके से ट्राई करना है। ट्राई करने के बाद काइंडली फीडबैक देना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह ये सबको ही बेहद पसंद आने वाली है और ख़ास तौर पर बच्चों की तो बहुत ही मनपसंद है। तो आइए व्यूअर्स चेक करते हैं, इसकी आवाज़ भी सुन लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी इसकी आवाज़ आ रही है। इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ।
सिंपल और आसान सा तरीका है और साथ ही साथ बहुत लजीज और मज़े का भी है। और व्यूअर्स, सबसे अहम और ज़रूरी बात यह कि आप इसको सेव करके भी रख सकते हैं। पूरा महीना भर के लिए आप इसको स्टोर करके रखिए और जब मन चाहे कुछ मीठा खाने को और कुछ अलग सा खाने को तो ये एयर टाइट बॉक्स से निकालिए, इसको खाइए और खूब मज़े कीजिए। तो यहाँ पे कोई भी आप एयर टाइट बॉक्स या कंटेनर ले लीजिएगा, इसको इसके अंदर शिफ्ट कर दीजिएगा और इसको बंद करके रख लें। जब आपका मन चाहे, जब आपका दिल चाहे कुछ मीठा खाने को तो आप ये निकालें और इसको एंजॉय कर लें। एक महीना डेढ़ महीना तक तो ये बिल्कुल भी ख़राब होने वाली नहीं है। और ये देखिए इसकी आवाज़ कितनी कड़क इसकी आवाज़ है। तो चलिए बस इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए बस कितनी हार्ड बनी है, बस यही इसकी पहचान है। ये थोड़ी कड़क हो, हार्ड हो और गचक जैसी इसकी आवाज़ हो तो क्या ही कहने हैं। तो उम्मीद है व्यूअर्स आपको मेरा ये बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत ही आसान सा तरीका पसंद आया होगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।